हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब channel LWD job में। PERMANENT सरकारी शिक्षक भर्ती का नया नोटिफिकेशन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जारी किया गया है। सैलरी काफ़ी अच्छी इसमें बनेगी। सहायक शिक्षक के पदों पर यह वैकेंसी आई है। लास्ट डेट 10 दिसंबर रहेगी। इसमें जो है बीएड वाले, डीएड, Deled, Btc, बीएसटीसी वाले जो है कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सैलरी की यदि हम बात करें तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर सैलरी जो है लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग रहेगी थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड से लेकर one lakh twelve thousand four hundred, ठीक है। तो sixty thousand, sixty five thousand से अधिक जो है सैलरी बढ़ने वाली है। आयु सीमा 21 से 42 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। पद का स्वरूप जो है अराजपत्रित है, अंशदायी पेंशन युक्त है। जब पेंशन है तो मतलब स्थायी नौकरी रहेगी। इसमें कौन-कौन आवेदन कर पाएंगे तो इसमें जो है अगर आपके पास मान्यता प्राप्त, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त द्विवर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा, डीएलएड, Btc, बीएलएड है या फिर स्पेशल एजुकेशन में दो वर्ष का डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सहायक अध्यापक प्राइमरी टीचर के लिए कुल पदों की संख्या इसमें पंद्रह है, जिसमें आरक्षण श्रेणी भी जो है इसमें दी गई है, किस वर्ग में जो है कितने पद हैं, ठीक है। दूसरा सहायक अध्यापक एलटी कंप्यूटर टीचर की वैकेंसी है, कुल पद जो है बारह हैं। इसमें सैलरी लेवल सेवन के अकॉर्डिंग रखी गई है, forty four thousand nine hundred से लेकर one lakh forty two thousand four hundred. आयु सीमा इसमें वही है, ट्वेंटी वन से लेकर फोर्टी टू ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। पद का स्वरूप जो है शायद यहाँ पर जो है ये थोड़ा सा गलती हो गई होगी, अराजपत्रित क्योंकि पेंशन युक्त है तो पेंशन देंगे, इसका मतलब तो PERMANENT नौकरी है, रिटायर्ड होने के बाद ही जो है पेंशन मिलती है। अनिवार्य अर्हता जो है कंप्यूटर टीचर के लिए बीएड, बीएड ज़रूरी है, ग्रेजुएशन आपने कर रखा हो और बीएड, ठीक है। कंप्यूटर साइंस विषय के साथ में ग्रेजुएट हो आप या फिर बीसीए उपाधि है, साथ में बीएड आपका होना ज़रूरी है। यहाँ पर जो है बीटेक और बीई उपाधि वाले भी जो है आवेदन कर सकते हैं। जो प्रशिक्षण पाठ्यक्रम है वो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त होना ज़रूरी है। अब ये वैकेंसी जो है कहाँ से आई है, तो पहले भी जो है वीडियो बनाया गया है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई। ग्रुप सी की सीधी भर्ती है। विज्ञापन प्रकाशित हुआ था तब मैंने वीडियो बनाया था आठ नवंबर 2024 को। ऑनलाइन आवेदन का प्रोसेस 14 नवंबर से स्टार्ट है। लास्ट डेट ध्यान में रखें 10 दिसंबर। अगर किसी कैंडिडेट को नहीं पता है, जिन्होंने अप्लाई करना है, तो पूरा जो है नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे और उसके बाद जो है अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आकर देखेंगे how to apply, कैसे अप्लाई करना है, पूरे जो है दिशा निर्देश दिए गए हैं, इनको सबको पढ़ना है, उसके बाद जो है अप्लाई करना है। ठीक है, अभी मैं आप लोगों को बता दूंगी नोटिफिकेशन वगैरह सारी चीज़ें कहाँ से आप चेक करेंगे। तो कुल जो है सत्ताईस पदों पर वैकेंसी है, पंद्रह जो है प्राइमरी के हैं और कंप्यूटर शिक्षा के बारह रिक्त पद हैं। इसमें जो है सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो बिल्कुल PERMANENT सरकारी नौकरी है। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम, उत्तर प्रक्रिया सारी चीज़ें इन्होंने दी है। सौ अंकों का वस्तुनिष्ठ प्रकार का जो है यानी objective type with multiple choice, दो घंटे की प्रतियोगी परीक्षा होगी। आयु सीमा आपको बता दी है। आवेदन हेतु पात्रता, इसमें जो है इन्होंने लिखा है कि अभ्यर्थी का उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि तक जो है पंजीकरण होना ज़रूरी है। यहाँ पर इन्होंने जो है तीन शर्तें लिख दी हैं। पहले भी आपको बताया था कि तीन शर्तें जो है आप ज़रूर पढ़ लें। जिनके पास जो है राज्य का मूल निवास या स्थायी निवास प्रमाण पत्र नहीं है, तो यहाँ पर आवेदन पत्र की लास्ट डेट जो कि 10 दिसंबर है, उससे पहले उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी सेवायोजन कार्यालय में रजिस्ट्रेशन करवा लें। ठीक है, अगर आप जो है उत्तराखंड से बाहर राज्य के कैंडिडेट हैं तो। और जो उत्तराखंड के जो कैंडिडेट हैं तो मूल निवास या स्थायी निवास प्रमाण पत्र जो है आपका होगा, अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन इन्होंने दिया है कि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के परिधि के बाहर ग्रुप ग के समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने हाई स्कूल, इंटरमीडिएट या इनके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण की हो। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि अनिवार्य और वांछनीय अर्हताओं में से एक होनी जरूरी है, कोई एक जो है तीनों में से हो। तो अभी आप समझ गए होंगे कि अप्लाई कर सकते हैं किसी भी राज्य के कैंडिडेट, भारत का नागरिक हो। इसमें जो है एप्लीकेशन फ़ीस भी आपकी लग रही है। जो अनारक्षित वर्ग के या उत्तराखंड के अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी कैंडिडेट हैं तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है इसमें एप्लीकेशन फ़ीस है। और जो S C, S T, E W S के कैंडिडेट हैं उत्तराखंड के, उनकी डेढ़ सौ रुपये फ़ीस है। दिव्यांग अभ्यर्थियों की डेढ़ सौ रुपये है और अनाथ की ज़ीरो है। ठीक है, बाकी आवेदन पत्र भरने से पहले दिशा निर्देश पूरे पढ़ लेने हैं आपको। तो ये पूरा जो है नोटिफिकेशन था। अब चलिए आप लोगों को बता देती हूँ, ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आएंगे आप या गूगल पे सर्च कर लेंगे triple S C dot U K dot government dot in. यहाँ पर सेकंड नंबर पर अगर आप क्लिक करेंगे तो अप्लाई करने का ऑप्शन आपको इसी में मिलेगा।
इस तरीके से, ठीक है। सबसे पहले जो है ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु निर्देश दिए गए हैं, रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद एजुकेशनल अदर डिटेल्स फिल करनी है, अपलोड फोटो सिग्नेचर है, मेक पेमेंट, लास्ट में प्रिंट एप्लीकेशन, ठीक है। और जो है नोटिफिकेशन आप कैसे पढ़ सकते हैं, तो यहीं पर जो है थोड़ा नीचे देखेंगे अगर, ये देखिए ये लिखा है पदनाम सहायक अध्यापक प्राइमरी व सहायक अध्यापक एलटी कंप्यूटर शिक्षा के रिक्त पदों के लिए विज्ञापन हेतु क्लिक करें। इस पर जो है क्लिक करके पूरा नोटिफिकेशन जो है आप लोग रीड कर सकते हैं। तो लास्ट डेट जो है इसमें 10 दिसंबर 2024 है और लिखित परीक्षा की जो डेट डिसाइड की गई है 23 फरवरी 2025। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। किसी भी राज्य की वैकेंसी होगी सभी कवर की जाएगी। Thank you.